जी हाँ दोस्तों, क्रिकेट इतिहास में ऐसी कई घटनाएं मैदान पर घटी हैं जिनको शायद फैंस कभी नहीं भूल सकते और 3 मार्च का दिन तो बिल्कुल भी नहीं। क्रिकेट इतिहास में इस दिन एक ऐसी घटना घटी जो हमेशा हमेशा के लिए इतिहास के पन्नों में दर्ज हो गई। दरअसल इस दिन 2009 में पाकिस्तान के lahore में श्रीलंका क्रिकेट टीम की बस पर आत्मघाती आतंकी हमला हुआ था। इस हमले में आठ पुलिसकर्मी मारे गए थे जबकि छह खिलाड़ियों को गंभीर चोट पहुंची थी। इस हमले के बाद क्रिकेट के इतिहास में इस दिन को काला दिन कहा जाने लगा। आज इस घटना को तेरह साल हो चुके हैं, लेकिन अभी तक इस आतंकी हमले से पाकिस्तान उबर नहीं पाया है। ये हमला इतना खतरनाक था कि दुनिया के खिलाड़ियों को पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पर से विश्वास ही उठ गया। दरअसल इस हमले के बाद पीसीबी यानी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को करीब बीस हजार डॉलर से ज़्यादा का नुकसान झेलना पड़ा। वहीं पाकिस्तान में खिलाड़ियों की सुरक्षा को लेकर भी पीसीबी पर सवाल उठने लगे। इतना ही नहीं दोस्तों, ये भी खबर आई कि खिलाड़ियों की सैलरी पर भी रोक लग गई। मतलब खिलाड़ी फिर करते तो करते क्या। हमले के तेरह साल बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पूरी तरीके से कंगाल हो गया है। आज भी अपने घरेलू मैचों का आयोजन उसे यूएई में कराना पड़ता है, यानी कि उनका अब घरेलू मैदान यूएई दुबई के मैदान बन चुके हैं। गौरतलब है कि खिलाड़ी पर आतंकी हमले ने दुनिया भर में पाकिस्तान की छवि खराब कर दी थी, क्योंकि आप किसी घर मेहमान बनकर जा रहे हो, वहां हमला हो जाए तो छवि खराब होनी तय थी। इससे दुनिया की क्रिकेट टीमों ने इतना डर बैठ गया कई साल तक किसी भी टीम ने पाकिस्तान का दौरा तक नहीं किया। हालांकि पिछले कुछ सालों में दुनिया के कई खिलाड़ी ने पाकिस्तान ने पाकिस्तान में खेलने की हिम्मत जुटाई है। वहीं हाल ही में लगभग एक दशक बाद ऑस्ट्रेलिया टीम पाकिस्तान के दौरे पर है। ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच तीन टेस्ट, तीन वनडे और एक टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज खेली जाएगी। हालांकि ऑस्ट्रेलिया टीम पाकिस्तान में अपनी सुरक्षा को लेकर भी चिंतित है, इस कारण मुकाबले में मैदान के बाहर सुरक्षाकर्मियों की नियुक्ति की गई है। बता दें कि पाकिस्तान में खिलाड़ियों पर हुआ आतंकी हमले के छह साल बाद यानी 2015 में पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट की अनुमति मिली। अनुमति के बाद मार्च 2017 में कड़ी सुरक्षा के बीच पाकिस्तान सुपर लीग का फाइनल मुकाबला खेला गया था। बताते चले कि साल 2025 में पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी की मेजबानी करेगा। ऐसे में खिलाड़ियों की सुरक्षा को लेकर संदेह अभी भी बरकरार है। हालांकि मेजबानी को लेकर क्रिकेट बोर्ड और आईसीसी का अंतिम फैसला आना भी बाकी है। ऐसे में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अपनी इमेज को सुधारना चाहेगा वर्ल्ड वाइड और खिलाड़ियों की सुरक्षा की गारंटी के आधार पर चैंपियंस ट्रॉफी की मेजबानी का पूरा कोशिश करता नजर आएगा। तो दोस्तों ये क्रिकेट के इतिहास का काला दिन है, 3 मार्च की तारीख। Next9sports की रिपोर्ट।